Hello and welcome to our YouTube channel AKY innovative builder. दोस्तों मैं हूं आपका अपना शेखर। नमस्कार, जय हिंद, सत श्री अकाल। कैसे आप? उम्मीद करता हूं आप लोग बढ़िया होंगे। आज जो प्रॉपर्टी मैं आपके लिए लेकर आया हूं बहुत अमेजिंग प्रॉपर्टी है। 200 यार्ड्स का प्लॉट एरिया, राजनगर पार्ट 1 की प्रॉपर्टी और मेट्रो से 50 कदम की दूरी पे प्रॉपर्टी रहने वाली है। और इसके हर एक फ्लोर पर डबल यूनिट फ्लैट बने, एक 120 यार्ड्स का और एक 80 यार्ड्स का। दोस्तों दोनों ही फ्लैट 3 BHK रहने वाले हैं। आज मैं आपको जो दिखाने आया हूँ 120 यार्ड्स का फ्लैट दिखाने आया हूँ। ये रेडी हो रहा है, कुछ काम अभी भी इसमें पेंडिंग है। अगले 15 दिन बाद मैं दोबारा से आपके लिए ये वाला फ्लैट लेके हाजिर होऊंगा, तो उसके बाद आपको पता लगेगा कि कितना बढ़िया और कितना ब्यूटीफुल फ्लैट ये बना है। इस बिल्डिंग में प्राइम लोकेशन में होने की वजह से कुछ फ्लैट्स हमारे ऑलरेडी सोल्ड हो चुके हैं। तो आप किस बात का इंतजार कर रहे हैं, जल्दी जल्दी आके विजिट करें। मैं पहले ही बता दूं, अगर इसके आप प्राइस जाना चाहते हैं तो नीचे डिस्क्रिप्शन में इसके प्राइस आपको दे दिए जाएंगे। बहरहाल अब हम अपना फ्लैट टूर शुरू करते हैं, कुछ और बातें शेयर करते हैं। इस बिल्डिंग में आपको LIC से लोन मिल जाता है, मेट्रो कनेक्टिविटी मैं बता चुका हूँ, नोएडा आपका 25 मिनट, गुड़गांव आपका 20 मिनट और T3 airport आपका 5 मिनट में। पीसफुल एरिया है, एयरफोर्स का एरिया है, यहाँ पर पालम है, जैसे कि आपको पता है पालम एरिया है। एयरफोर्स वाले, नेवी वाले, बहुत ही डेकोरेटिव जॉब वाले लोग यहाँ पर रहते हैं। उस वजह से इस एरिया में बड़ी ही शांति रहती है। और इस प्रॉपर्टी की अगर मैं बात करूँ, इसमें एक लिविंग रूम और 3 बेडरूम आपको दे रहे हैं। लिविंग रूम 25 बाय 12 का इसका लिविंग रूम रहने वाला है और रूम साइजेस भी आपको बहुत ही अमेजिंग इसके रूम साइजेस रहने वाले हैं। तो ये है हमारा फ्लैट का एंट्रेंस एरिया। इस तरफ आप फ्लैट से एंटर करते हैं तो आप देखते हैं, एंटर करते ही आपको बहुत ही ब्यूटीफुल हमने एक वुडन पार्टीशन का काम करके दिया है। इसमें आप अपने डेकोरेटिव स्टफ रखेंगे। अभी इसमें कुछ काम पेंडिंग है, ऑलमोस्ट सारे फ्लैट में कुछ पेंट का, कुछ वुडन का, कुछ हार्डवेयर का काम पेंडिंग है, कुछ लाइट का काम पेंडिंग है, जो आपको दिखाऊंगा मैं, जब पहले बता चुका हूँ आपको। ये हमारा लिविंग एरिया 25 बाय 12 का लिविंग एरिया हो गया। और एक बार मैं कुछ वॉल्यूम की, मतलब मेरा कहने का मतलब यह है, कुछ लेबर की मूवमेंट हो रही है, थोड़ी वॉइस के डिस्टर्बेंस है, मैं एक बार डोर को लॉक कर दूं। सॉरी, ये डोर लॉक हो चुका है। ये खड़े हैं हम 25 बाय 12 के अपने लिविंग एरिया में, जैसे कि आप देख सकते हैं 4x2 की विट्रीफाइड टाइल्स है, बहुत ही ब्यूटीफुल इसमें LED panel दिया है। और साथ ही आप देख सकते हैं ऊपर आप देख सकते हैं प्रोफाइल लाइट का बहुत बढ़िया काम होने वाला है। और यहाँ पर आपका डाइनिंग एरिया आ जाएगा और इस तरफ आपका सोफ़ा वाला एरिया आ जाएगा। पैनल हो गया आपका, बहुत ब्यूटीफुल पैनल है, COB lights है। फॉल सीलिंग की तरफ ध्यान दें तो बहुत ही अमेजिंग इस बार हमने फॉल सीलिंग करके दी है। इसमें भी हम आपको LED strips भी लगा कर देंगे।
और ड्राइंग रूम में हमने आपको दो प्रोविजन दिए हैं, आप यहाँ पर अपना विंडो एसी लगा सकते हैं या फिर डाइनिंग एरिया पे आप अपना स्प्लिट एसी लगा सकते हैं। मानदेव की पाइप के साथ आपको दिया है। और ठीक सामने ही आप देख सकते हैं बहुत ही ह्यूज किचन है, अभी किचन भी तैयार होने वाली है, बहुत ही ह्यूज आपकी किचन रहने वाली है। ऊपर और नीचे आपको बहुत अच्छी स्टोरेज की प्लेसमेंट दी है। और इसके बाद आपका बेडरूम नंबर 1 है। खास बात यह है कि इस बिल्डिंग के में जो हमारे फ्रंट साइड के फ्लैट है 120 यार्ड्स के, सारे फ्लैट्स में आपको फ्रंट में आपको दो एक्सेस मिल रहे हैं। दोनों बेडरूम से आप बालकनी की तरफ एक्सेस कर सकते हैं। दोनों तरफ वार्डरोब्स हैं, इनमें भी पेंट पॉलिश का कुछ काम हो रहा है। इस तरफ आपकी ये बालकनी आ गई, ये हम बालकनी में आ चुके हैं। तो दोस्तों ये आ गई आपकी वाइट बालकनी। बालकनी में आप देख सकते हैं हमने वुडन फिनिश में आपको टाइल्स दी हैं जो कि बहुत ही ब्यूटीफुल लग रही हैं। और अब हम चलते हैं अपने बेडरूम नंबर 2 की ओर। एक बार और आगे आ जाए हम। ये हमारा, अब हम इधर से बेडरूम नंबर 2 की ओर आ चुके हैं। तो ये हमारा बेडरूम नंबर 2 है। आपको विंडो एसी का प्रोविजन दिया है, वेंटिलेशन बहुत बढ़िया है और बहुत अच्छे साइज का आपका ये रूम रहने वाला है, मास्टर बेडरूम। और साथ ही आपको वार्डरोब है, बहुत ही ह्यूज साइज की वार्डरोब है, बहुत ही ह्यूज साइज की आपको वार्डरोब दे रखी है। और वुडन flooring आपको करके दिया है, वुडन flooring टाइल्स इसको हम कहते हैं, वो करके दिया है। और बहुत अच्छा एलईडी पैनल दिया है। अब इस पैनल के अंदर अभी हम आपको छोटी छोटी लाइट्स लगा कर देंगे, उसके बाद इसकी ब्यूटी और ज़्यादा अच्छी लगेगी। और अब ये मेरी तार क्यों बढ़ रही है। अब इसके बाद आपका आ गया वॉशरूम, फॉल सीलिंग भी देख सकते हैं। और ये वॉशरूम आ गया आपका, अटैच वॉशरूम, बहुत ह्यूज साइज में आपका वॉशरूम है। इसमें आपको diverter, spout, wash basin, WC, सारी चीज़ें जो जो आपकी एक वॉशरूम में नेसेसिटी है, सारी चीज़ें हम आपको लगा कर देने वाले हैं, जो कि मैं आपको 15 दिन बाद फिर दिखाऊंगा। इसके बाद हम चलते हैं अपने बेडरूम नंबर 3 की ओर। तो ये हमारा बेडरूम नंबर 3 की ओर आ चुके हैं हम। तो एक बार मैं कैमरामैन से कहूँगा आपको बेडरूम नंबर 3 दिखाए। तीनों रूम्स में आपको वार्डरोब का प्रोविजन दिया है, साथ में एलईडी पैनल दिया है और विंडो एसी का भी आपको प्रोविजन दे रखा है सामने।
तो दोस्तों ये था हमारा 3 BHK flat. एक बार और दिखाऊंगा आपको। यहाँ किचन में आप देख सकते हैं, किचन में भी हम एक पार्टीशन बना रहे हैं। इधर भी आपको लाइट्स लगा कर देंगे। मतलब बहुत अमेजिंग और बहुत ही ब्यूटीफुल आपको फ्लैट मिलेगा। ये कॉमन वॉशरूम रह गया, आपको एक कॉमन वॉशरूम भी दिया जाता है जो कि बहुत ज़रूरी है, क्योंकि आपके घर में कुछ इस तरह के गेस्ट भी आते हैं कि जिसको आप अपने मास्टर बेडरूम वाले वॉशरूम को यूज़ करना अलाउ नहीं कर सकते, तो कॉमन वॉशरूम बहुत नेसेसिटी है। आमतौर पे आपको हमारे 2 BHK 3 BHK सारे फ्लैट्स में एक कॉमन और एक अटैच वॉशरूम जरूर मिलता है। तो फ्रेंड्स आपने हमारा 3 BHK flat देखा जो कि 120 यार्ड्स का है। इसका जो 80 यार्ड्स वाला जो 3 BHK rear side वाला है वो मैं जल्दी आपको नेक्स्ट वीडियो में दिखाना चाहूँगा पार्ट बी में। तो इसके लिए आपको क्या करना है, हमारे चैनल को लाइक करना है, सब्सक्राइब करना है, वीडियो को शेयर करना है। अगर आप फ्लैट सर्च कर रहे हैं या आपका कोई मित्र या नेबर कोई सर्च कर रहा है तो जरूर हमारा चैनल सब्सक्राइब करें और उनको बताएं कि AKY innovative builders आपको नो ब्रोकरेज फ्लैट ऑफर करता है। इसके प्राइसिंग मैं पहले बता चुका हूँ, बहुत अमेजिंग प्राइसिंग रहने वाले हैं। तो अगर आप और भी कुछ जानकारी जानना चाहते हैं तो नीचे हमने आपको नंबर दे रखा है। एक चीज़ और आपको बताना चाहूँगा कि जल्दी हम एक वीडियो ऐसी और एक लॉन्च करने वाले जो कि इन्फॉर्मेशन वीडियो रहेगी आपके लिए कि अगर आप कोई प्रॉपर्टी सर्च कर रहे हैं या कोई फ्लैट सर्च कर रहे हैं तो उसका क्या प्रोसीजर रहता है कि किस तरीके से किस बिल्डर से किस तरीके से आपको लेना चाहिए, आपको क्या एक प्रोसीजर होता है कि स्टेप बाय स्टेप कैसे आपको प्रॉपर्टी लेनी जिसमें आपकी फेयर डील हो रही है, ट्रांसपेरेंसी पूरी है, आपको किसी तरह का कोई फ्रॉड नहीं हो रहा आपके साथ। तो उस तरह के एक इन्फॉर्मेटिव वीडियो, आप लोन ले सकते हैं, एलिजिबल है कि नहीं है, वो एक इन्फॉर्मेटिव वीडियो जल्द ही हम आपके लिए लेकर आ रहे हैं, तो उसको देखना बिल्कुल ना भूलें। और 15 दिन बाद मैं आपको इस फ्लैट में फिर से मिलूंगा। टिल then, जय हिंद, जय भारत।